नमस्कार दोस्तों, आप में से कई सारे लोग होंगे जिनको अपनी लाइफ यानी कि अपनी ज़िंदगी काफ़ी ज़्यादा कठिन लगती होगी। लगता होगा कि दुनिया भर की सारी प्रॉब्लम्स मेरी ही लाइफ में है। लेकिन आज एक गुरुंग की लाइफ की बात करेंगे जिनकी लाइफ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और अपनी लाइफ की कठिनाई छोटी लगने लगेगी। मुश्किल क्या होती है और लाइफ कितना नीचे तक जा सकती है, ये आपको इनकी लाइफ से सीखने को मिलेगा और इनके कमबैक से सीखने को मिलेगा। यह एक nepali मूल के गुरुंग की ताकत जिन्होंने दुनिया भर को सीख दी और ये चीज़ कहीं ना कहीं आपके अंदर भी जोश भर देगी। तभी इनका सम्मान किया गया भारत में खुद राष्ट्रपति द्वारा। दोस्तों, जो व्हीलचेयर पे आपको शख्स दिख रहे हैं वो है सर नीर बहादुर गुरुंग और ऐसी शख्सियत के नाम के आगे अगर सर ना लगाओ तो बेकार है। हाल ही में दिसंबर में इनको भारत में भारत की राष्ट्रपति द्वारा अवार्ड दिया गया, लेकिन इससे पहले भी सर नीर बहादुर गुरुंग को कई सारे इंटरनेशनल अवार्ड मिल चुके हैं। पर आखिर ऐसा हुआ क्या कि सर नीर बहादुर गुरुंग आज व्हीलचेयर पर हैं और इसके बावजूद उनको कई जगह से सम्मान मिल रहा है, और यही है आज के हमारे charcha का विषय। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा सर नीर बहादुर गुरुंग, और उनके लिए एक लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक जरूर कर ले ताकि ये सब तक पहुंच सके। अब बढ़ते हैं सर नीर बहादुर गुरुंग के ऊपर। आपको बता दें कि सर नीर बहादुर गुरुंग आज से व्हील चेयर पे नहीं है, वो नाइनटीन एटी थ्री से व्हील चेयर पर ही हैं। और उसके पीछे का रीजन है कि sir Nir Bahadur Gurung Indian army को सर्व करते थे और जनवरी नाइनटीन एटी थ्री में उनकी यूनिट जा रही थी कई सारे असलहे गोला बारूद लेकर। रास्ता पहाड़ी था और ड्राइवर ने कंट्रोल खो दिया, जिसके चलते उनकी गाड़ी पलट गई और असलहों से भरे हुए बक्से जो लोग बैठे थे उनके ऊपर गिरने लगे, जिससे एक बहुत बड़ा हादसा हुआ। इस हादसे में चार लोगों की डेथ हो गई और सर नीर बहादुर गुरुंग भी उसी ट्रक में मौजूद थे और वो कई बड़े बड़े बक्से सर नीर बहादुर गुरुंग के भी ऊपर गिरे, जिससे उनकी रीढ़ की हड्डी टूट गई, स्कल पे चोट लगी यानी कि खोपड़ी पर चोट लगी, साथ ही साथ उनकी कई जगह की हड्डियां कई जगह से फ्रैक्चर हो गई और उनकी हालत काफ़ी ज़्यादा गंभीर हो गई इस बड़े एक्सीडेंट के बाद। एक्सीडेंट के बाद भी उनको पता नहीं था कि वो कभी खड़े ही नहीं हो पाएंगे। उनका इलाज चलने के बाद उनको ये चीज़ें पता चली क्योंकि उनकी रीढ़ की हड्डी टूट चुकी थी और कई हड्डियां कई जगह से चकनाचूर हो चुकी थी। उनको पूरी ज़िंदगी व्हील चेयर पर ही गुजारनी थी और वो एक नॉर्मल लाइफ जी नहीं सकते थे, यानी कि उनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा डिप आया जिसने उनको तोड़ कर रख दिया। इस घटना में वो बाल बाल बचे थे, लेकिन उन्होंने बहुत कुछ खो दिया था। वो ना ही चल सकते थे, ना ही कॉमन आदमी की तरह अपनी जिंदगी बिता सकते थे, क्योंकि हर चीज के लिए उनको अब सपोर्ट चाहिए था। और लाइफ की एक ऐसी कमी जो कि सडनली अंदर से तोड़ कर रख देती है। तब सर नीर बहादुर गुरुंग ने बहुत सोचा विचारा और हार ना मानने की ठान ली, क्योंकि जिस यूनिट में वो थे उससे चार लोगों की डेथ हो चुकी थी, लेकिन सर नीर बहादुर गुरुंग उससे बच निकले और इसीलिए उन्होंने अपनी लाइफ को एक दूसरे मौके की तरह देखा। वो भले ही अपने पैरों से खड़े नहीं हो सकते थे, लेकिन उन्होंने अपने मन को खड़ा किया। उन्होंने लाइफ में अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए खेलों को हथियार बनाया, यानी कि गेम्स को, और एक पैरा एथलेटिक बनने के राह में निकल पड़े। पैरा एथलेटिक वो इंसान होता है जो कि किसी तरीके से बॉडी से डिसेबल है, लेकिन गेम्स में अपना इनपुट दे सकता है। उन्होंने कई सारे इंटरनेशनल पैरा एथलेटिक्स में हिस्सा लिया और उनमें बहुत सारे मेडल्स भी जीते, जैसे कि शॉट पुट, भाला फेंक, साथ ही साथ discus throw. Discus throw two thousand six F P S P I C में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता। जैवलिन थ्रो दो हज़ार दो में उन्होंने रजत पुरस्कार जीता। साथ साथ शॉटपुट दो हज़ार दो में उन्होंने कांस्य पदक जीता। साथ साथ अब दो हज़ार बाईस के दिसंबर में उनको एक पैरा एथलेटिक के रूप में ध्यानचंद्र अवार्ड जीता, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रेस्टिजियस अवार्ड है और इसको भारत की राष्ट्रपति श्री द्रौपदी मुर्मू ने उनको इससे सम्मानित किया और उन्होंने खुद नीचे आके इस अवार्ड को उनको दिया।
Shri Nir Bahadur Gurung.
और इस अवार्ड के मिलते ही तालियों की गड़गड़ाहट रुकी नहीं और हर तरफ से सर नीर बहादुर गुरुंग के लिए तालियां बज रही थी। लाइफ के इतने उतार चढ़ाव में भी उन्होंने जिस तरीके से गेम्स को अपना हथियार बनाया और उसमें सबसे अव्वल आके भी दिखाया, वो अपने आप में काबिले तारीफ है और काफ़ी ज़्यादा inspirational भी है। आज हमें कई छोटी छोटी प्रॉब्लम्स काफ़ी बड़ी लगती हैं और उन सभी के लिए सर नीर बहादुर गुरुंग एक मोटिवेशन है। आज यूथ में इतने सुसाइडल थॉट्स, साथ ही साथ डिप्रेशन, छोटी छोटी चीज़ों पर गुस्सा, ये सारी चीज़ें भरी हुई हैं और हमें ज़रूरत है ऐसे ही इंस्पिरेशंस की, ऐसे ही लोगों की जो कि एक एग्जाम्पल है, ये कहीं ना कहीं आपको मोटिवेट करेंगे कि आप भी अपनी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम से हारो मत और उसमें खड़े ज़रूर हो। बस ज़रूरत है आपके विल की, आप कुछ भी कर सकते हो। कहीं ना कहीं सर नीर बहादुर गुरुंग उसका जीता जागता एग्जाम्पल है, जो कि एक गुरुंग है, यानी कि nepali मूल के हैं, और उनकी ये शक्ति, ये इंस्पिरेशन कहीं ना कहीं हम सभी को बहुत कुछ सिखाती हो, आप चाहे जहाँ से भी हो। तो इस वीडियो को यूथ तक ज़रूर पहुंचाना, इसके लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली तक इसको काफ़ी ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये सर नीर बहादुर गुरुंग की लाइफ स्टोरी सब तक पहुंच सके और हम सब इससे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सीख सके। साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना सर नीर बहादुर गुरुंग और उनके लिए एक प्यारा सा मैसेज ज़रूर लिखना अगर आप उनके इस लाइफ के इवेंट से इंस्पायर होते हो तो। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबा लेना ताकि ऐसी लेटेस्ट अपडेट आप सभी को मिलती रहे। धन्यवाद। N I news.